News World India में वक्त हो चुका है Desh Ki Baat का। आज बात करेंगे दिल्ली के बजट की। दिल्ली के बजट को दिल्ली के वित्त मंत्री कैलाश गहलोत ने बुधवार को अठहत्तर हजार आठ सौ करोड़ का पेश किया। बजट में यमुना की सफाई, कूड़े के पहाड़ों से मुक्ति, सोलह सौ नई इलेक्ट्रॉनिक बसें, छब्बीस नए फ्लाईओवर समेत तमाम बड़े ऐलान किए गए। दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के बाद ये नौवां बजट था। इससे पहले के सभी आठ बजट मनीष सिसोदिया ने पेश किए, लेकिन उन्हें छब्बीस फरवरी को दिल्ली की शराब नीति मामले में कथित घोटाले के आरोप में सी बी आई और ई डी ने गिरफ्तार किया। इसके बाद कैलाश गहलोत को वित्त मंत्री बनाया गया। कैलाश गहलोत ने कहा, खुशी होती अगर ये बजट मनीष जी पेश करते। मनीष सिसोदिया मेरे बड़े भाई हैं। जब श्री राम वनवास पर गए थे और भरत ने राज सिंहासन खड़ाऊ रखकर काम किया, मैं भी ऐसे ही काम करूंगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि अगला बजट मनीष जी ही पेश करेंगे। वहीं अरविंद केजरीवाल ने बजट पेश होने से पहले ट्वीट करते हुए मनीष सिसोदिया को याद किया। अरविंद केजरीवाल ने लिखा कि आज दिल्ली का बजट पेश किया जाएगा। दिल्ली के सब लोग आज मनीष जी को बहुत मिस कर रहे हैं, पर उनके काम रुकने नहीं देंगे। उनके द्वारा शुरू किए गए सभी काम दोगुनी स्पीड से किए जाएंगे। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि क्या ये बजट सच में दिल्ली वालों के दिल का बजट है, या कल से इस मुद्दे पर जितना हंगामा हुआ उसके हिसाब से ये दिल्ली की जनता के लिए ऐसा है जैसा कि ऊंट के मुंह में जीरा। आइए आपको दिखाते हैं कि विधानसभा में वित्त मंत्री कैलाश गहलोत का वो बयान जहां उन्होंने कहा कि आज दिल्ली मॉडल या अरविंद केजरीवाल मॉडल लोगों के दिलों में आशा की किरण जगाता है।
आज दिल्ली मॉडल या उसको हम अरविंद केजरीवाल मॉडल या उसको हम Arvind Kejriwal model of governance, ये जितने भी शब्द हैं ये हर देशवासी की में आशा की एक नई किरण जगाता है। साथ ही समाज के अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति को विश्वास देता है कि सरकार उनके परिवार के लिए विश्व स्तरीय शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाएं मुफ्त प्रदान करेगी। दिल्ली मॉडल एक गारंटी है कि अभूतपूर्व महंगाई के इस दौर में उन्हें पानी और चौबीस घंटे बिजली जैसी मूलभूत सुविधाएं मुफ्त में उपलब्ध होंगी।
वहीं कल अरविंद केजरीवाल ने बजट को लेकर गृह मंत्रालय की मंजूरी के बाद बयान देते हुए क्या कहा, आइए वो भी आपको सुनवाते हैं।
आज दिल्ली विधानसभा में दिल्ली का बजट पेश होना था। दुर्भाग्यवश कल शाम को केंद्र सरकार ने उस बजट पे रोक लगा दी। इससे एक अनप्रेसिडेंटेड कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पैदा हुआ। उनके कुछ ऑब्जर्वेशंस थे, उन ऑब्जर्वेशंस का हमने जवाब भेज दिया। आज उस बजट पे उनकी सहमति आ गई है। अब आप इस पूरे प्रकरण को देखिए कि इससे किसका भला हुआ। वही बजट, कोई चेंज नहीं, कोई बदलाव नहीं किया, कोई फिगर्स नहीं बदले, सेम बजट के ऊपर आज उन्होंने सहमति दे दी।
इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ एक सम्मानित पैनल जुड़ा हुआ है। बीजेपी से मेरे साथ है प्रदीप भटनागर, कांग्रेस से मयंक शर्मा, आम आदमी पार्टी से संजीव निगम और वरिष्ठ पत्रकार पीयूष पंत। आ, सबसे पहले मैं आऊँगा संजीव निगम के पास, जो कि प्रवक्ता है आम आदमी पार्टी से। आ, बजट भी उनकी सरकार का पेश हुआ है। क्या कहते हैं संजीव जी, आज के बजट को दस में से कितने नंबर देते हैं और क्यों?
दस में से दस नंबर देते हैं साहब।
अच्छा।
क्योंकि ये जो बजट है ये हर बार एक थीम होती है, तो ये साफ सफाई की थीम पर जो है ये बजट तैयार किया गया है।
हाँ। हाँ।
और दिल्ली को साफ सुथरा, हालांकि ये हम हमेशा रखते हैं, लेकिन ए, कोई नई बात नहीं है कि, लेकिन इस वित्तीय वर्ष के लिए हम चूंकि जी ट्वेंटी सम्मेलन भी होना है और तमाम तरीके के कूड़े के पहाड़ जो तीन हैं, भलसवा, गाजीपुर और ओखला, ये तीनों को हटाने की बात कही गई है।
हम्म हम्म
तो इसमें जितना भी जहाँ से जहाँ से भी होगा, तो साफ सफाई की थीम को लेकर के ये रखा गया है। और उसमें बहुत सारी योजनाएं बेहतर हैं कि किस तरीके से हम इसको कूड़े के पहाड़ों को हटाएंगे, जल्द से जल्द हटाएंगे और ई बसेस को लाएंगे, डबल डेकर फ्लाईओवर भी बनने हैं कहीं, तो ये तमाम तरीके का है।
हम्म हम्म
और सब अगर मनीष सिसोदिया साहब करते तो बड़ा बेहतर होता, लेकिन कोई बात नहीं, आपने खुद ही बताया अभी कैलाश गहलोत साहब ने जो है उसको प्रेजेंट किया है उस तरीके से कि जैसे कि रामायण में दर्शाया गया था भगवान राम के वनवास जाने के बाद उन्होंने खड़ा हुआ, तो वही बात है।
हम्म
और नेक्स्ट ईयर मनीष सिसोदिया साहब फिर आएंगे, अपने उसको संभालेंगे, करेंगे।
हम्म
तो इसमें कोई बढ़िया है। नौवीं बार बजट कर रहे पेश किया है दिल्ली की सरकार ने, बाकी जो है विपक्षी पार्टियों को तो रहता ही है, वो करेंगे।
हम्म
इसमें बहुत बेहतरीन है, बहुत अच्छा है तमाम तरीके से।
नहीं, लेकिन संजीव जी, कल जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल का बयान आया कि रोड़ा अटका दिया गया और पास नहीं होने दिया जा रहा है, ऐसा क्यों लगा आपको?
और वो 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 तो कल की बात हुई, कल जो रोड़ा अटकाया गया था, अगर बाद में जब अरविंद केजरीवाल जी ने सदन में कहा है भाई अगर यही मंशा है केंद्र की कि साहब हमको आप नतमस्तक कराना चाहते हैं, दंडवत कराना चाहते हैं, तो हम ठीक है दंडवत प्रणाम कर लेंगे, लेकिन हमारा उद्देश्य जो है इस प्रकार की जो ये आज तरीके की राजनीति का स्तर गिरता जा रहा है ये नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
हमारा उद्देश्य है कि दिल्ली के लोगों को, देश के लोगों को कैसे बेहतर सुविधाएं दी जाए, शिक्षा की, स्वास्थ्य की, और भारत को कैसे हम नंबर वन बनाए, इस दिशा में एकमात्र उद्देश्य से ही काम करना है।
हम्म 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 अब तो राष्ट्रीय पार्टी है, आपकी छोटी पार्टी कहाँ हो गई?
छोटी पार्टी है और नई पार्टी है, तो हमारा उद्देश्य बिल्कुल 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 नहीं नहीं फिर भी इनके ये विश्व के स्तर की पार्टी बता रहे हैं और उनके मुकाबले तो हम नहीं है कुछ।
हम्म
और छोटी छोटी बात में व्यवधान उत्पन्न करना और रोड़े अटकाना, अब यही बात जो केजरीवाल साहब ने कही कि साहब वो घूमते फिरते तीन दिन बाद चार दिन बाद, वो आपने किया वही जो करना था, अरे ये पहले कर देते।
हम्म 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 हम्म
तरह तरह की। वो अरविंद केजरीवाल साहब ने बता दिया है पहले ही, मैं उसी बात को दोहराऊं कोई मतलब नहीं। चिट्ठी चली थी सत्रह मार्च को, फिर अधिकारियों के पास पड़ी रही तीन दिन तक, फिर अधिकारी अधिकारी ने संबंधित मंत्री को दिया, फिर वहां से हमारी टेबल में जब आई सरकार की तो फटाफट मूव होकर के अल्टीमेटली आ गई।
हम्म हम्म
तो चीजों को ठीक है, उसमें चर्चा विस्तार से अरविंद केजरीवाल साहब कर चुके हैं सदन में।
चलिए, बिल्कुल। प्रदीप भटनागर मेरे साथ जुड़े हुए हैं। प्रदीप जी, संजीव निगम जी क्योंकि आम आदमी पार्टी से ही आते हैं, उन्होंने दस में से दस दे दिए हैं। आपको क्या लगता है बजट वाकई दिल्ली के लोगों के दिल को छूता है? दिल्ली के दिल वाले इसको देख करके बाग बाग हो जाएंगे या नाराज रहेंगे?
देखिए, ये तो अपनी पार्टी को दस में दस है, दस में सौ भी दे सकते हैं, कोई आपत्ति नहीं है।
हम्म
ये दस में दो हजार भी दे सकते हैं, दो लाख भी दे सकते हैं, कोई आपत्ति नहीं है।
हम्म
मगर आप जनता के बीच में जाइए ना। जो मुख्यमंत्री कूड़े के पहाड़ को देखने के लिए जाता रहा, वो भी ग्रीन कारपेट कारपेट पे जाता है, वो आदमी क्या मंशा रखता होगा साहब, उसमें भी ध्यान देना पड़ेगा।
हम्म हम्म
हाँ, बजट ठीक है, आपने दिल्ली की जनता के लिए बजट करा, बधाई हो आपको, बहुत बहुत शुभकामनाएं, मगर प्लीज चोरी ना कीजिएगा।
हम्म
कहीं गोवा की तरह पैसा वो उधर मत भेज दीजिएगा, जैसे पंजाब में पहले बजट का पैसा भेज दिया, वो मत कीजिएगा। बजट तो आपको तब भी दिया गया, पिछली बार भी आपने उसका बजट बनाया एक हजार करोड़, फिर दो हजार करोड़ रुपए यमुना सफाई के लिए, वो बजट कहाँ चला गया आज तक पता नहीं लगा।
हम्म हम्म
हम तो कह रहे हैं आपने बहुत अच्छा बजट निकाला, ठीक है, आप दिल्ली के विकास के लिए आप आगे आ रहे हैं, प्रथम पंक्ति में काम करना चाहते हैं, मगर साहब दिल्ली पानी के लिए त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही, कई ऐसे अभी डिस्ट्रिक्ट है, कई सारे ऐसे कॉलोनियां हैं, कई हजार कॉलोनियां पर जहां तक अभी तक गंगा पानी नहीं पहुंचा। मैं तो कहता हूँ बधाई है आपके बजट को, बजट के बहुत बधाई देता हूँ फिर से आपको, मगर वो कॉलोनी मैं चाहता हूँ जो दिल्ली में नालों में बढ़ता हुआ संख्या पानी का, उसे कब आप कंट्रोल कर रहे हैं।
हम्म
मैं तो कहता हूँ बधाई है आपको कि आप वाटर ट्रीटमेंट प्लांट कब बनाना शुरू कर रहे हैं दिल्ली के लिए, बताइए ना साहब।
हम्म
मैं तो शुभकामनाएं देता हूँ आपको, बहुत बहुत बधाई हो बजट की।
हम्म
और मैं समझता हूं कि निर्लजता कितनी है, बेशर्माहट कितनी है इन लोगों में कि प्रभु श्री राम का एक शराब माफिया से आप तुलना कर रहे हैं।
हम्म हम्म
थोड़ी बहुत तो शर्म कीजिए ना। अरे भैया नवरात्रे चल रहे हैं, माँ दुर्गा के आसीम सब आशीर्वाद प्राप्त कीजिए, प्लीज झूठ तो ना बोलिए ना।
हम्म हम्म
जोश आदमी एक बोतल दो बोतल शराब बेच रहा हो रोड पे खड़े होके कि एक बोतल दो बोतल फ्री, एक बोतल दो बोतल फ्री पूरी दिल्ली में, आप उसे राम से तुलना कर रहे हैं।
हम्म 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 चलिए।
आपके कोई भी ऐसा वंशज नहीं जो राम से तुलना कर पाए, मगर थोड़ा सा अपने शब्दों को ठीक कीजिए।
हम्म
आप एक सत्ताधारी हैं, आप पॉलिटिकल पार्टी हैं, आपको जनता ने जिताया है, चाहे जिस भी धर्म ने जिताया, हिंदू या मुस्लिम हो, सिख हो या कोई भी अन्य हो, मगर आपको उनकी आस्था रखिए। आप एक शराब माफिया का, एक चोर का आप लोग प्रभु श्री राम से तुलना कर रहे हैं। आप सजा याफ्ता जो जेल है,
हम्म चलिए संजीव जी, संजीव जी, बजट पर शाबाशी देते देते भटनागर जी ने राम पर सवाल खड़ा कर दिया।
आप शब्दों का शब्दों का जरा चयन ठीक ठाक से करें।
हम्म
सजा याफ्ता, ये कितनी गलत बात है।
हम्म
आप जो है सजा याफ्ता है वो है, आप ऐसी भाषा का इस्तेमाल करेंगे, मतलब इसी को कहा जाए चोरी का चोरी, ऊपर से सीना चोरी, वो सजा याफ्ता हो गए। आरोप किसके ऊपर नहीं लगे, वो वो सजा याफ्ता है, वो वो सजा वो सजा याफ्ता है, नहीं नहीं वो ये सजा याफ्ता है।
तो फिर कोर्ट ने क्यों पांच अप्रैल दे दी? सजा याफ्ता नहीं है, बिल्कुल केस चल रहा है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जिसे सजा न, जी बिल्कुल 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 सही बोला मैंने, पांच अप्रैल डेट पड़ गई है।
इसी तरीके से आप इसी तरीके से आपने देश को गुमराह किया रखा है, इसी तरीके से इसी तरीके से नहीं डेट पड़ गई, इसका क्या मतलब है जी?
अगर अगर ईमानदार होते जमानत हो जाती, अगर जमानत हो जाती, अगर ईमानदार होते हो, बिल्कुल सजा याफ्ता है।
इस नहीं इसका मतलब वो सजा याफ्ता है। आप देश को गुमराह करना बंद करिए। इसी तरीके से अच्छे अच्छे आज नहीं तो आप आप सजा याफ्ता कह रहे हैं, आप सजा याफ्ता कह रहे हैं, झूठ कौन बोल रहा है?
अरे कोई गुमराह नहीं कर रहा है, झूठ बोलना बंद कीजिए, झूठ बोलना बंद कीजिए, फरेब बंद कीजिए, चालसाजी बंद कीजिए, चार सौ बीसी बंद कीजिए, करप्शन बंद कीजिए।
आप सजा आप आप सजा याफ्ता कह रहे हैं, आप सजा याफ्ता कह रहे हैं, वो सजा याफ्ता है।
सरकार करप्टों की सरकार है, झूठों की सरकार है, मक्कारों की सरकार है, फरेबियों की सरकार है।
आपके ऊपर अगर आरोप लगा दिया जाए वो सजा याफ्ता हो गए। देखिए कायदे से काम करिए, गलत बात मत इस्तेमाल करिए।
बिल्कुल मैं गलत बात नहीं, मैं सच कह रहा हूं, सच्चाई कह रहा हूं।
आपकी यही भाषा नहीं नहीं एक तरफ
चलिए चलिए
सजा याफ्ता का मतलब आपको पता है?
सरकार भी गलत इस्तेमाल कर रही है।
चलिए, मयंक को एक बार
सजा याफ्ता
कोर्ट ने प्रूव कर
चर्चा
का मतलब पता है
दिया,
में ले लेते हैं।
आपको?
कोर्ट ने प्रूफ कर दिया, कोर्ट ने प्रूव कर दिया।
सजा याफ्ता का मतलब पता है? करेगा तो सजा हो जाएगी, फिर मुजरिम कहेंगे, फिर मुजरिम कहेंगे, अभी सजा याफ्ता नहीं बोलेंगे, मुजरिम बोलेंगे, मुजरिम बोलेंगे।
अरे उनको पकड़ के लाइए जिसके आप मेहुल मेहुल चौकसी मेहुल चौकसी जिसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस थी, है, उसको आपने जो है वो सब करा लिया।
वो भी अरे मनीष सिसोदिया मेहुल चौकसी से कम नहीं है, उससे कम नहीं है।
गलत बात आप करते हैं चैनल में बैठ करके, चैनल में संसद चलने नहीं देते और संसद के बाद टीवी चैनल में भी आकर के गलत बात करते हैं।
जनता का पैसा खाया है, जनता के साथ फरेब करा है, जनता के साथ फरेब करा है। चार सौ बीस जनता के साथ दिल्ली करें, दिल्ली का पैसा खा गए, दिल्ली को शराबी बना दिया आपने, और यहाँ बहस कर रहे हैं आप मेरे साथ बैठ के।
मत करिए, ये छोड़ छोड़ेगी नहीं जनता, जनता छोड़ेगी नहीं है।
अरे आपको देखेंगे जनता क्या करेगी आपका, चिंता मत कीजिए।
पूरे देश में आप क्या कर रहे हो पता है, पूरे देश में क्या कर रहे हो। एक साल पता है, एक साल में उखाड़ के फेंक देगी जनता।
झूठे जो आपको, झूठों का सरदार अरविंद केजरीवाल जी, जनता समझेंगे। भूल जाइए, भूल जाइए,
ये इस
चलिए चलिए, मयंक
अभी सात पीढ़ी लगेगी,
इस इस,
मयंक जी को एक बार चर्चा में
अभी
इस स्तर बना के
ले लेता हूं, ठीक है।
सात पीढ़ी लगेगी,
संजीव
स्तर स्तर
सात पीढ़ी
जी, प्रदीप जी,
बनाइए,
लगेगी अभी,
कांग्रेस को भी एक बार
डिबेट का स्तर
अभी
चर्चा में ले
बनाइए, डिबेट का स्तर
सात पीढ़ी
लेते हैं।
बनाइए।
कांग्रेस
लगेगी, अभी
गलत बात है
इस पूरे बजट पे
सात पीढ़ी लगेगी,
ये।
क्या प्रतिक्रिया देती है,
एक
अभी सात पीढ़ी
कैसे इस पूरे
भाई, अगर अगर
लगेगी उखाड़ के फेंकने में।
बजट को देखती है?
अगर चुना है तो कम से कम
आ रहा हूं, आ रहा हूं।
अगर किसी किसी अगर
ठीक है ठीक है प्रदीप जी, संजीव जी, थोड़ा सा समय मेरे बाकी पैनलिस्ट को भी दीजिए।
अगर किसी चीज में गलतफहमी अभी
दिल्ली की जनता ने चुन करके भेजा, जनादेश का सम्मान करना सीखिए।
हाँ, केंद्र की सरकार को भी जनता चुन के भेजा है, केंद्र की सरकार को भी चुन के भेजा है, केंद्र की सरकार को भी जनता ने चुन के भेजा है।
तीसरी बार और आप तीस मत दिल्ली की जनता ने
आप शराबी बना देंगे, शराबी बना देंगे,
पहाड़ के तरीके, कूड़े के पहाड़ के तरीके आपको उखाड़ के फेंक दिया।
चलिए आ रहा हूं मयंक। संजीव जी दस नंबर देते हैं, प्रदीप जी शाबाशी देते देते राम पर चले जाते हैं और आड़े हाथों लेते हैं आम आदमी पार्टी को और आज के बजट को। कांग्रेस क्या सोचती है इस बजट पे, कांग्रेस की क्या प्रतिक्रिया, किस एंगल से और कितने नंबर से इसको आंकती है? मयंक।
आप सभी को हिंदू नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं, चैत्र नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। रमजान का महीना चालू हो गया, उसकी भी खूब सारी मुबारकबाद आ, आप सभी को ये पता है कि बजट जो भी सरकार लाती है वो अपने हिसाब से ठीक ठाक लेकर आती है, कोशिश करती है अच्छा लाने की।
जी।
वो अलग बात है कि इस बात पर अमल नहीं किया जाता। सर, पिछले कई बार गंगा सफाई, यमुना सफाई के बारे में आम आदमी पार्टी ने बोला, ठीक है। आज यमुना की हालत क्या है? मेरे पूर्वांचल माताएं बहनें उस पर जब अर्घ लगाने जाते हैं तो कितनी बीमारियों का सामना करना पड़ता है। ये भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी मिलकर दिल्ली वालों को पागल बनाने का कार्य करती है। एक चीज और मैं बताता हूँ, इन्होंने बजट में डी टी सी बसों की बात कही कि नई डी टी सी बसें लाएंगे। आपने कई बार ऐसे केसेस सुने होंगे कि चलती चलती डी टी सी बसेस में आग लग जाती है। आग लग जाने के कारण कई जो वहां बैठे हुए लोग होते हैं उनको काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो उस सब की जिम्मेदारी कौन लेगा? आपने ये तो कह दिया कि हम नई बसें लेके आएंगे, लेकिन जो पुरानी बसें हैं उनको अच्छे से आप रिपेयर नहीं करवा पाते। ये कैसी सरकार चला रहे हैं आप? आप जनता के साथ खेल रहे हैं। ठीक है, एक चीज और बजट में आई कि बजट में बोला महिलाओं की बात हुई। महिलाओं में मेरे को कहते हुए बड़ी शर्म होती है क्योंकि मैं भी एक मैं भी दिल्ली में रहता हूँ, मेरा भी दिल्ली एक बहुत बड़ा परिवार है, उसमें दिल्ली टॉप टेन राज्यों में आता है जिसमें महिलाओं के साथ सबसे गलत होता है। ये किस तरीके का इंसाफ है और आप किस तरीके से बजट में इस तरीके इसको सुधार करेंगे?
ठीक है ठीक है, मैं पीयूष जी को चर्चा में ले लेता हूँ। पीयूष जी क्या कहेंगे? तीन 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 अलग अलग वक्तव्य आपके सामने हैं। बजट जो है फ्लाईओवर को लेकर के हैं, लो फ्लोर बसेस को लेकर के हैं और पी डब्ल्यू डी की सड़कों का सौंदर्यीकरण है, तमाम चीज़ें हैं। किस तरीके से एक पत्रकार, आप क्योंकि दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली को भली भांति जानते हैं और दिल्ली की जो हैट्रिक की हुई सरकार उसको भी जानते हैं, निगम में भी अब वही सरकार मौजूद है, आपको क्या लगता है इस बजट को आप किस तरीके से देखते हैं, कितना सहमत है इस बजट के आंकड़े से, फिगर से?
देखिए मारूफ भाई, बजट हमेशा हर सरकारें जो है कि वो अपने हिसाब से बनाती हैं और लगभग जो है सभी एरियाज को कवर करने की कोशिश करती हैं,
हम्म जी जी।
और यही जो है आम आदमी पार्टी ने भी किया है। तो बजट इन्होंने लगभग सभी सेक्टर्स को किया है और जो प्रायोरिटी सेक्टर है, जैसे दिल्ली की जो है साफ सफाई, दिल्ली की दिल्ली में पानी की समस्या जो है, दिल्ली में परिवहन की समस्या जो है, पर्यावरण की समस्या जो है, सब में है।
हम्म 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 जी हम्म
लेकिन मुझे सिर्फ एक ताजुब है कि इन्होंने उसके लिए कोई एलोकेशन नहीं किया कि केजरीवाल वर्सेस जो है कि मोदी जी का ये जो टसल है और एल जी के साथ जो टसल होता है, तो उसको उसके लिए कोई एलोकेशन नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
क्या उसको ये बंद करेंगे कि नहीं करेंगे, उसके लिए एलोकेशन इन्होंने किया नहीं है।
अच्छा।
जो मुझे लगता है कि इनकी सरकार का एक बहुत ही चिर परिचित फीचर है कि एल जी के साथ टसल दिन पर दिन हम देखते हैं और जो जनता का नुकसान होता है उस बीच में, उसकी भरपाई का कोई इसमें प्रावधान नहीं किया गया है।
हाँ जी
ये एक कमी मुझे दिखाई दे रही है।
हम्म हम्म
और मारूफ जी, और कमी मुझे दूसरी दिखाई दे रही है कि चाहे एजुकेशन सेक्टर और हेल्थ सेक्टर, दो चीज जो है, देखिए एजुकेशन सेक्टर, हेल्थ सेक्टर में इन्होंने इस बार जो है आवंटन कम कर दिया है, जबकि पिछले जो है इनका था नौ नौ हजार सात सौ उनहत्तर करोड़ रुपया था, इस बार इन्होंने जो है नौ हजार सात सौ बयालीस करोड़ रुपया ही आवंटित किया है।
जी। हम्म जी। हम्म हम्म
तो मुझे लगता है जो सरकार मोहल्ला क्लिनिक की बात करती हो, जो हेल्थ के ऊपर काफी जोर देती है, जिसका यू एस पी हेल्थ और एजुकेशन है, वो उसने जो है आवंटन कम कर दिया।
हम्म जी।
एक तरफ से कह रहे हैं कि हम सौ और मोहल्ला क्लिनिक, महिला मोहल्ला क्लिनिक बनाएंगे, लेकिन आवंटन आप कम कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो क्या आप सारा कुछ फोकस इसी पे कर रहे हैं? नए अस्पताल की कोई बात नहीं है, न अस्पतालों को और बेहतर बनाने की कोई बात नहीं है।
हम्म हम्म
इसी तरह एजुकेशन देखिए, मार्जिनल इंक्रीज किया गया है एजुकेशन में, जबकि एजुकेशन भी इनका यू एस पी है।
हम्म
कोई नए स्कूल की बात नहीं करी है, आ, कोई कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस की बात नहीं करी गई है।
हम्म
आ, तो ये तमाम जो मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो इनका कोर इश्यूज है उसमें ही इन्होंने जो आवंटन
या यूं कहें कि मनीष जी के जाने का ये साइड इफेक्ट्स है?
जी
मनीष सिसोदिया के ना रहने के ये साइड इफेक्ट्स है?
हो सकता है, कहा जा सकता है, क्योंकि शायद वो होते, क्योंकि वो लगातार जो है एजुकेशन का जो आवंटन है उसको बढ़ाते रहते थे।
हम्म
हो सकता है उनके उनका साइड इफेक्ट है ये, उनके नहीं रहने का हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन ये प्रायोरिटी सेक्टर है आम आदमी पार्टी की सरकार की, तो इसमें हर साल को बढ़ चढ़ के काम करना बहुत जरूरी होगा, क्योंकि इसी के आधार पे ये ये चुनाव में अपने को लेके जाते हैं हर हर राज्य में।
हम्म हम्म हम्म
तो मुझे लगता है यहाँ पर ये कमी करी। दूसरा जो मारूफ भाई, मैंने देखा कि इन्होंने जो इस अपग्रेडेशन की बात कर रहे हैं और जो है कि जो बस जो जो, जो अंतर अंतर्राज्यीय बस स्टॉप्स है उनको जो है, चाहे वो काले खा सराय काले खाता हो, चाहे वो जो दूसरा हो, उसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरह, मुझे लगता है कि उसकी जरूरत नहीं है।
हम्म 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 हम्म
वहां नागरिकों को मेन सुविधा मिले, जो ट्रांजिट करते हैं जो है उनको उनको तमाम दूसरी सुविधाएं वो। अब अगर मान लीजिए आप इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाते हैं तो फिर उसका ऑपरेशन किसको देंगे आप?
हम्म
किसी प्राइवेट पार्टी को देंगे? उसका जो है कि यूजर्स फी किस तरह की होगी, वो बढ़ जाएगी यूजर्स फी।
जी
तो क्या जो जो पैसेंजर आते जाते हैं दूसरे राज्यों से, वो एक lower middle class, lower class और जो होते के होते हैं ज्यादातर जो है, तो क्या वो अफोर्ड कर पाएंगे?
जी हम्म
तो ये मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो ट्रांजिशन जो हो रहा है प्राइवेट सेक्टर की तरफ जो है वो इस सरकार का हो रहा है, जो कि इनके इस सरकार के कलेवर के विपरीत मुझे लगता है।
हम्म हम्म हम्म
दूसरा देखिए, बरसात की समस्या है, उसको कोई डील नहीं किया गया है।
हम्म जी हम्म हम्म
जो निकासी की समस्या, पानी भर जाता है, जितना भी आप सौंदर्यीकरण करिएगा, बरसात होते ही जो है दिल्ली में जल भराव ऐसा होता है कि मतलब लोग परेशान हो जाते हैं पूरी।
हम्म जी जी हम्म
उसके लिए उसकी कोई बात इस पे नहीं की गई है।
जी
तो ये दो चार बिंदु मुझे लगते हैं जो कि आम आम आदमी पार्टी की सरकार के जो जो इनकी जो एक छवि है या इनका जो एक इनका जो एक टारगेट इलेक्टोरेट है, वो आम आदमी जो है उसकी समस्याओं पे उतना तवज्जो इस तरह से नहीं दिया गया है जितना कि दूसरी समस्याओं पे दिया गया है।
संजीव जी, हम्म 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 जी जी संजीव जी, शिक्षा मंत्री आपके पास नहीं है, स्वास्थ्य मंत्री आपके पास नहीं है, और दोनों के ही ना होने से यहाँ पर बजट में वो हल्कापन दिखाई दिया। तीसरा, पानी की जो समस्या है वो तो बताइए, लेकिन साथ साथ प्रदूषण पर जो बात होती थी वो यहाँ नजर नहीं आ रही। प्रदूषण को लेकर के दिल्ली में सबसे बड़ी समस्या प्रदूषण रही है, अभी भी है, हालांकि उस पर हम बात नहीं कर रहे हैं। लगातार एन जी ओ हमसे संपर्क करती हैं, मामले आते हैं, लेकिन हम जरा सा छिड़काव इधर और उधर करके खामोश होकर बैठ जाते हैं। उस पर भी कोई बजट नहीं है, क्या कहेंगे?
मारूफ भाई, आप कह रहे हैं शिक्षा मंत्री नहीं है, स्वास्थ्य मंत्री नहीं है, ऐसा तो ना कहें कम से कम। शिक्षा मंत्री भी है और स्वास्थ्य मंत्री भी है।
नहीं नहीं है, बस अभी अभी आपके मंत्रालय में नहीं है।
ठीक, नहीं नहीं ठीक है, वो भारत जो हमारे पार्टी में है, किसी कारणवश अगर आज वो नहीं है यहाँ साथ में, तो जो काम कर रहे हैं उनके पद चिन्हों पर, उनके बताए हुए रास्ते पर वो आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
आतिशी जी भी शिक्षा में उनके साथ, मनीष सिसोदिया साहब के साथ शुरुआती दिनों से ही लगी हुई हैं, देख रही हैं।
हम्म
तो काम दिल्ली वालों के लिए कहीं नहीं रुका। वो एक अलग मसला है कि उनको किन कारणों से क्यों है आप परेशान कर रहे हैं।
हम्म
पर ठीक है, परेशानी आएगी, उसको हम बर्दाश्त कर रहे हैं, हम उसको झेल रहे हैं और उससे निपटेंगे भी और उससे निकल करके भी बाहर आएंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसी बात नहीं है। शिक्षा में, स्वास्थ्य में हमने बहुत बेहतर कर रखा है, कर दिया है।
हम्म
तो इस बार जो थीम है वो साफ सफाई की है। कहीं से अगर थोड़ा कोटा इधर से लेकर के उधर लगाया गया है तो वो एक टेक्निकल चीजें हो सकती हैं, क्योंकि इस बार जी ट्वेंटी का यहाँ पर सम्मेलन भी होना है और तमाम चीजें हैं।
हम्म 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 हम्म
तो ये अधिकार होता है कि वहां पर बैठ करके जो सरकार में लोग बैठे हुए हैं, देख रहे हैं, चीजों को समझ रहे हैं, तो ये इधर से थोड़ा सा लेकर के उधर लगाया गया।
हम्म
कुल मिलाकर इस बार सफाई को फोकस किया गया है।
हम्म
कूड़े के जो पहाड़ है मेन तीन बड़े बड़े, जो कि ये भारतीय जनता पार्टी का नगर निगम में पंद्रह वर्षों का शासन रहा है और ये इनकी then ही है, इनकी then है, इन्होंने कुछ भी नहीं किया इस दिशा में।
हम्म
अगर चाहते तो बहुत कुछ कर सकते थे, तो ठीक है, वो हमें करने को हम इस बार करके दिखाएंगे, क्योंकि दिल्ली नगर निगम में भी आम आदमी पार्टी की सरकार बनी है, लोगों ने विश्वास दिखाया है, लोगों ने भरोसा दिया है, तो हम उनके भरोसे में पूरे खरे उतरेंगे और काम करेंगे।
हम्म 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 जी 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 हाँ।
ठीक है, थोड़ा सा विलंब हो जाता है, कहीं देर हो जाती है किसी कारणवश, अगर ये सहयोग करें, अगर ये सहयोग करें, अगर ये सहयोग करें,
जी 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 देर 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 हो सकती है लेकिन काम दुरुस्त होगा। प्रदीप भटनागर जी, बार बार संजीव जी जो है कूड़े के पहाड़ कूड़े के पहाड़ का जिक्र कर रहे हैं, क्योंकि इसी मुद्दे पर आ, निकाय में आए हैं संजीव जी, उनकी पार्टी।
जी
तो क्या लगता है कि सफाई के साथ साथ सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो कूड़े का पहाड़ है, इसीलिए इतना बड़ा बजट है?
देखिए, अब मैं क्या, देखिए अब बिल्कुल देखिए, वो क्या, क्या कहूँ मैं, एक बचकाना बोलूं या मंद बुद्धि बोलूं या कम बुद्धि बोलूं, मैं क्या बोलूं, क्या नहीं पता किसी को कि टेक्नोलॉजी नहीं थी। अब टेक्नोलॉजी अब जुम्मे जुम्मे साल भर से आई है, साल दो साल से आई है,
हम्म हम्म जी
तो आपको ज्ञात होना चाहिए। ठीक है, राजनीति तो कीजिए, पॉलिटिक्स कीजिए भाई, किसने मना करा है, मगर इतने स्तर नीचे गिर के ना कीजिए ना। इससे पहले कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी भाई। पूछिए ना शीला दीक्षित से, पूछिए कांग्रेस से कि भैया जमुना पार को सौगात में क्यों दिया था आपने पहाड़,
हम्म हम्म हम्म
क्या हमने मांगा था क्या? ये ये
क्यों
ठीक है,
चीजें नहीं बोलेंगे।
नहीं पूछा आपने? पंद्रह पंद्रह साल रहे, क्यों नहीं पूछा आपने?
देखिए सुन लीजिए वैसे मैं आपके बीच में नहीं सर, मैं आपके बीच में नहीं बोलना चाहता सर, सुन लीजिए, ये डिबेट चल रही है प्लीज।
सुन लीजिए सुन लीजिए, हाँ सुन लीजिए।
आपको मैंने सुना, मैंने आपको देखिए ये चीजें हैं, ये चीजें यहाँ बोल के आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से जो बताना चाहते हैं। अब साल दो साल पहले तो ये टेक्नोलॉजी आई है पहाड़ खत्म करने के लिए, और क्षेत्रीय सांसदों ने इस पे अमल चालू कर दिया है। अरे भाई पांच वर्ष पहले ही आपने तो अपने मैनिफेस्टो में दे दिया था, आप कहाँ चले गए थे?
हम्म हम्म
आप उस पर बात क्यों नहीं करते? आपने शिक्षा की बात करी, अरे साहब आप बाथरूम जो है रूम के बराबर बना रहे हैं, आपने बिल्कुल आपने शिक्षा के बारे में बात करी, कोई नया स्कूल नहीं दिया आपने, वही स्कूल दोबारा मंजिल दर मंजिल खड़े कर दिए, मगर उसका मेंटेनेंस तो कराइए, टॉयलेट तो ठीक कराइए, उसके पंखे खराब पड़े हैं उन्हें तो ठीक कराइए।
हम्म हम्म हम्म
कौन कराएगा? पांच वर्ष पुरानी, अब आठ वर्ष पुरानी बातें हो गई है, अब नए दौर में आइए ना।
हम्म हम्म हम्म
नब्बे परसेंट दिल्ली साहब, नब्बे परसेंट दिल्ली में आपके माध्यम से बताना चाहता हूं दर्शकों को, दिल्ली नब्बे परसेंट कमर्शियल है।
हम्म जी
और जो दिल्ली के रहने वाले हैं बता सकते हैं कि नब्बे परसेंट कमर्शियल में कमर्शियल मीटर लगे हैं जिसपे इन्होंने सरचार्ज बढ़ा दिया है।
हम्म
तो ये दस परसेंट बिजली जो दी जा रही है किसको दी जा रही है, ये कहां जा रही है, थोड़ा बताएंगे इस चीज के बारे में?
हम्म हम्म संजीव जी, संजीव जी जवाब ले लेते हैं।
नहीं बताएंगे जी। मैं सर पूरा कर लूं थोड़ा सा, मैं सर पूरा कर लूं, हाँ थोड़ा सा।
हाँ ठीक है, चलिए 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 कंक्लूड करिए अपना प्रदीप जी।
मैंने मैंने बहुत सर मैं, मैं मैंने बहुत सारे विषय रखे, यमुना का विषय रखा, मेरे साथी ने भी रखा, उस पर कोई जवाब नहीं आया। मैं तो ठीक है, अगर मैंने सजा याफ्ता अगर मनीष जी को बोला तो बताइए ना सर, मनीष जी किस जुर्म में क्या नाम ई डी ने या सी बी आई उठा के ले गई, बताइए ना सर, जमानत क्यों नहीं दे रही?
हम्म
आप बताइए ना, सत्येंद्र जैन साहब जेल में क्यों है, नौ में जमानत क्यों नहीं हो रही है? सवाल का जवाब दीजिए।
भागते क्यों तितर बितर आप?
जी जी संजीव जी,
आपको अडानी चाहिए, अंबानी चाहिए, आपको चाहिए, आप पोस्ट झूठे पोस्टर लगवा रहे हैं, अपना नाम नहीं छापते।
हम्म
अरे नाम खुल के राजनीति करिए, चौड़े होकर राजनीति करिए।
आप आपको नहीं चाहिए अडानी अंबानी, आपको नहीं
हम्म चलिए
सर मैं आपके बीच में नहीं बोला, सर मैं आपके बीच में नहीं बोला ना।
चाहिए उनके।
चलिए ले जवाब ले लेते हैं
आपके मुख्यमंत्री जी बीस हजार रुपए की चाय पीते हैं, उस पर कौन बताएगा?
प्रदीप जी, जवाब ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं प्रदीप जी।
आप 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 पोस्टर दिल्ली में पोस्टर लगवाते हैं, शीला दीक्षित चोर है, शीला दीक्षित चोर है, आप पोस्टर लगवाते हैं, फिर मांग हाई कोर्ट में माफी मांगते हैं, उसे कौन बताएगा?
चलिए जवाब ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं।
राजनीति खुल के कीजिए साहब। एक नेशनल पार्टी अगर अपने आप को कहते हैं आप, राज्य पार्टी होके भी
ठीक है ठीक है। संजीव जी क्या कहेंगे, बहुत सारे सवाल दाग दाग दिए हैं प्रदीप भटनागर ने।
दिल्ली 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 सरकार में मंत्री हैं गोपाल राय जी, उन्होंने आज बहुत ही क्लियर कट शब्दों में बता दिया है।
हम्म
कल जंतर मंतर पे दिल्ली के मुख्यमंत्री, पंजाब के मुख्यमंत्री, तमाम दूसरे हमारे सीनियर लीडर, तमाम दूसरे कार्यकर्ता, पदाधिकारी सब पहुंचेंगे। अब एक कोई बना बचा नहीं है। मोदी हटाओ देश बचाओ, क्या गलत बात है?
हुड़दंग मत कीजिएगा, हुड़दंग मत करना, शांति से मार्च निकालना।
अगर देश के लोग मांग कर रहे हैं, देश के लोग मांग कर रहे
आ रहा हूं
अगर हुड़दंग करेंगे
हैं,
मयंक, आ रहा हूं,
ना तो पुलिस डंडा लेके खड़ी है।
देश के लोग मांग कर रहे हैं, है ये संविधान में संविधान में अधिकार मिला
आऊंगा मयंक,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हुआ है। और आपको मैं बता दूं, आने वाले चौबीस में चौबीस नहीं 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 बहुत एक मदमस्त, जैसे कहते हैं ना मदमस्त हाथी हो जाता है ना, आज आज आप मदमस्त हो गए हैं, आज आप मदमस्त हो गए हैं ना, मदमस्त हाथी के तरीके।
आप जो है आप जो है आप जो करना शांतिपूर्ण करना, शांतिपूर्ण करना, नहीं तो पुलिस लाल करके भेजेगी, कानून व्यवस्था खराब नहीं होने देगी।
आपने जो सरकार केंद्र की में बैठी हुई है, एक कान में रजाई और एक कान में गद्दा लगा करके बैठा है। तमाम राजनीतिक दलों के लोग चिल्ला रहे हैं संसद में, आप अडानी के यहाँ आप, आप सुनते नहीं है। और जब अडानी के वो ई डी के दफ्तर जाते हैं तो विजय चौक में आप उनको रोक लेते हैं।
मतलब आप मनीष जी के बारे में जवाब नहीं देंगे, अडानी जी के बारे में जवाब देंगे, मनीष जी के बारे में जवाब नहीं देंगे, सत्येंद्र जैन के बारे में जवाब नहीं देंगे।
नहीं नहीं नहीं, अरे आप कमाल के, नहीं नहीं, अगर जांच जांच करवाने में क्या दिक्कत है भाई? नहीं नहीं, अरे हमारी छोड़िए जी, हमारी छोड़िए।
अरे भाई हमने सवाल करे, सवाल का जवाब दो पहले। आप आप एक जिम्मेदार आप प्रवक्ता
दिल्ली के विभिन्न
आ रहा हूं मयंक भी बात करो।
बैठे हैं, नहीं आपकी क्यों छोड़ देंगे?
राजनीतिक दलों के लोग बैठे हुए हैं, दिल्ली के विभिन्न राजनीतिक दलों के लोग, आपने आप उनको बचा रहे हैं, आप फेवर कर रहे हैं, आप फेवर कर रहे हैं।
यमुना सफाई के बारे में क्या करा? अरे हमारे सवालों का जवाब कौन देगा? हमारे सवालों का जवाब कौन देगा? हमने इतने सवाल करे, हमारे सवालों का जवाब कौन देगा? हमारे सवालों का जवाब कौन देगा?
कौन देगा, कौन देगा?
हमने जो सवाल जवाब सवाल करे आप देना, जवाब दीजिए बैठे।
हमारे हमने अपने कान खुले रखे हैं, हमने अपने कान खुले रखे हैं, आंखें खुली रखी हैं, आपके तरीके नहीं है।
आप एक पॉलिटिकल पार्टी से बैठे हैं, आप जवाब दीजिए, जवाब दीजिए। अरे भाई ये बताइए ना, जमुना आज सिंगापुर कब बन, दिल्ली को सिंगापुर कब बना रहे हैं?
आंखों में पट्टी और कान में रजाई गद्दा आपने लगा रखा है। गलत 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 मत करिए अपने आप इस किस्म की।
सिंगापुर कब दिल्ली को बना रहे हैं? दिल्ली को थाईलैंड तो आपने बना ही दिया है, दिल्ली को सिंगापुर कब बना
चलिए मयंक
दिल्ली को
रहे हैं?
को ले लेते हैं एक बार चर्चा में।
कब बना रहे हैं।
मयंक मयंक
जवाब देना चाहते नहीं, तितर बितर भागते।
यहां पर भी बिल्कुल जैसे पार्लियामेंट जैसी हालत हो गई है पीयूष जी, विपक्ष और पक्ष के अंदर तीर और तलवार जैसा मामला शुरू हो गया।
मैंने पूछा मनीष सिसोदिया के क्यों जेल, क्यों क्यों पुलिस पकड़ के ले गई, बताइए, बता नहीं रहे। सत्येंद्र जेल में है, जमानत क्यों नहीं, वो नहीं बता रहे।
आता हूं आता हूं मयंक को एक बार चर्चा में लेते हैं। मयंक क्या बताएं, मुद्दों पे जो बात हो रही है, मुद्दे से फिर हम कहीं और चले जाते हैं, पार्लियामेंट पहुंच जाते हैं और उसके बाद कहीं कहीं की बातें होती हैं। जी मयंक अनम्यूट करिए अपना ऑडियो।
वो ये है कि
हाँ हाँ
दिल्ली की जो हकीकत है ना, वो
नहीं
हाँ।
ये है कि पान की दुकानों पर दारुआ दारू बिक रही है, दारू दी जा रही है और उसकी कोई आयु की सीमा नहीं है।
हम्म। हाँ। हाँ।
ये चोर चोर मौसेरे भाई आपस में लड़ते रहेंगे और जिस तरीके से लड़ रहे हैं ऐसी जनता भुगत रही है।
हम्म। हम्म।
दिल्ली में क्या हाल हो गया था आपने देखा था, जब कोविड आया था दिल्ली की हालत क्या हो चुकी थी, दिल्ली कंट्रोल से बाहर हो चुकी थी, बिल्कुल आपे से बाहर हो चुकी थी।
हम्म।
और इनके तो बड़े ईमानदारी वाले मंत्री हैं मनीष सिसोदिया जी, जो आज जेल में बैठे हुए हैं।
हम्म।
सर एक चीज मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपकी पार्टी जब बनी तो दो दो महत्वपूर्ण बातों पर बनी थी, एक था जन लोकपाल बिल और दूसरा पूर्ण स्वराज।
हम्म। हम्म।
आप बताइए आज आज कितनी बहस आप उस बारे में करते हो, बताइए मुझे। एक भी बहस आप उन बारे में नहीं बोल सकते क्योंकि आपकी पार्टी ने वो मुद्दे साइड में रख दिए। आपको केवल सत्ता से प्यार है, आप दोनों को ही केवल सत्ता से प्यार है।
हम्म। हम्म।
सर इनकी इनकी पार्टी वाले आते हैं वो केवल हिंदू और राम का नाम लेते हैं कि हम भी हिंदू हैं, हम भी राम जी को मानते हैं, लेकिन आपकी तरह हिंदुओं को ठगी करने का कार्य नहीं करते।
बोलेंगे गर्व से, गर्व से बोलो मैं हिंदू हूं, बोल देंगे यहाँ पे, यहाँ बैठ के बोलेंगे गर्व से बोले हम हिंदू हैं।
आप आप लोग आ, आप सुनिए, जब तक आप बोल रहे थे मैं बीच में नहीं बोल रहा था, आप अपनी आवाज कम करिए। हम लोग हम लोग आपकी तरह पागल नहीं बनाते जनता को, ठीक है, जिस तरीके से आप पागल बनाते हो।
हाँ नहीं, मैं तो कब गर्व से बोलोगे मैं हिंदू हूँ। जी जी,
आपने राम के नाम पर, हिंदू के नाम पर, कृष्ण के नाम पर पागल बना रखा है लोगों को।
अभी सवाल पूछूंगा आपसे, देखते हैं कहाँ भागते हैं आप।
अरे हम भी हिंदू हैं, आपसे ज्यादा धर्म को मानते हैं, आपसे ज्यादा हिंदू हैं। आप बताइए ना, आप आप बनते हो ना हिंदू? हनुमान चालीसा गा के दिखाइए, मैं यहाँ पे चुनौती दे रहा हूँ, गाइए हनुमान चालीसा, है हिम्मत,
चलिए ठीक है, चलिए चलिए
देखिए बिल्कुल गा सकता हूँ, पूरे चालीसा गा सकता हूँ, मगर हम डिबेट करने बैठे हनुमान चालीसा नहीं बैठे।
गाइए हनुमान चालीसा। आप बनते हो ना हिंदुओं के मसीहा। कितना किया हिंदुओं को सिलेंडर कितने का मिलता है आप बताइए।
ऐसे ऐसे बैठ के हर जगह हर जगह ऐसे बैठ के अशुद्ध कपड़ों में नहीं लिया जाता,
ये जगह ऐसे बैठ के अशुद्ध कपड़ों में नहीं लिया जाता। नहीं नहीं, ये चोर चोर मौसेरे भाई आपस में जो लड़ रहे हो ना, और दिल्ली की जनता भुगत रही है, आप लोग नौटंकी मत करिए दिल्ली के जनता के साथ।
थोड़ा सा समझिए आप भी। चोर चोर मुझसे भाई।
दिल्ली को जब दिल्ली की जनता को तकलीफ होती है ना, तो दिल्ली की दिल्ली में कांग्रेस ही एक ऐसी पार्टी है जो लोगों के साथ खड़ी होती है।
चलिए,
माननीय शीला दीक्षित जी ने जब आप लोग सोच भी नहीं सकते थे ना, उस समय महिलाओं के लिए सैनिटरी नैपकिन्स का, का आ, वो किया, लेकर आई। आप लोग सोच सकते हैं इसके बारे में? आप लोग महिलाओं के बारे में अभद्र टिप्पणी करते हैं। आपके कई नेता जो है वो महिलाओं के साथ अभद्र काम करने में जेल जा चुके हैं। ये है आपके पार्टी का जो ब्यौरा है। इस तरीके से आप देश और राज्य को आगे बढ़ाने की कार्य करते हैं।
हम्म ठीक है। पीयूष जी, पीयूष जी, राज्य की बात करते करते हम केंद्र पर पहुंच जाते हैं और विधानसभा की बात करते करते हम संसद तक पहुंच जाते हैं।
केंद्र पहुंच जाते हैं और
तो दायरे जो है, यूं कहूँ ना कि सोशल मीडिया ने इतने बड़े कर दिए हैं कि अगर आप घर पे भी बैठ के बात करेंगे तो विदेश में सुनाई देगी और विदेश की बात घर में आके आएगी। तो क्या लगता है मुद्दे जो है हमारे पास, हम मुद्दों को गिना रहे हैं, मुद्दों को सही मायनों में उठा करके उसको सुलझाने की दिशा में कोई कदम नहीं उठा रहे। किसके पास कितने मुद्दे, किसने कितने ज्यादा मुद्दे उठाए, सिर्फ इसकी गिनती गिना रहे हैं। पीयूष जी।
देखिए मारूफ जी, दरअसल चूंकि हर पार्टी वाले जो है असफल रहे हैं, जो है जो अपने अपने जो जितना भी उनका एजेंडा रहा है या जितने या कहें जिनका भी जो भी उनका जो उन्होंने जो प्रॉमिस करी जनता के साथ उसको फुलफिल करने में चूंकि असफल रहे हैं, इसलिए जो है जब उन मुद्दे पे घेरा जाता है तो जिस पार्टी की सरकार होती है उस पार्टी का प्रवक्ता कह लीजिए या कोई और भी उनका जो विधायक है वो जो है बातों को जो है कि वो वो जो है दूसरी तरफ ले जाने की कोशिश करता है।
हम्म हम्म हाँ। हम्म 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 हम्म
ये और ये इसका सिर्फ और सिर्फ कारण ये है मारूफ भाई कि, कि सरकारें जो हैं, जो पार्टी की सर, हर पार्टी की सरकारें जो हैं वो अब जो उन्होंने वादा किया जनता के साथ तो पूरा नहीं कर पाती है और नहीं कर पाती इसलिए वो अलग मुद्दे से भटकने भटकाने की कोशिश करती है।
हम्म हम्म हम्म
हम देख रहे हैं केंद्र का हो चाहे राज्य सरकारों का मामला हो, ये लगा।
पीयूष जी, मुद्दे की बात करते करते धर्म और मजहब पर पहुंच जाते हैं, राम पर मंदिर पर पहुंच जाते हैं, हनुमान चालीसा पर पहुंच जाते हैं। जिन मुद्दों को लेकर के जनता ने आपको विधानसभा या संसद में भेजा, वो मुद्दे सिर्फ घोषणा पत्र में रह करके डस्टबिन में चले जाते हैं।
जी हाँ जी, यही देखिए देखिए मारूफ भाई, ये बैंक्रप्सी है इन पॉलिटिकल पार्टीज की, मैं कहूंगा इनके सोच की बैंक्रप्सी है कि ये जो है कि असली मुद्दों पे, क्योंकि जिस मुद्दों पे ये वोट वोट मांगते हैं और जो मुद्दे होने चाहिए एक लोकतंत्र पे, आप जनता के सेवक हैं, जनता आपको चुनती है अपनी समस्याओं के निदान के लिए, ताकि आप वहां नीति बनाएं और उनको इम्प्लीमेंट करें ताकि उनकी समस्याओं से निदान हो।
हम्म जी हम्म जी जी
आप उनसे भटका के आप कभी राम पे ले आते हैं, हनुमान पे ले आते हैं, कभी इस समुदाय पे, कभी उस समुदाय पे, ये जो है ये सीधे सीधे भटकाव की राजनीति है।
हम्म हम्म
और देखिए मारूफ जी, मैं और एक चीज और मानता हूं कि आप जो भावनात्मक जो दोहन करते हैं लोगों का, वो भी एक भटकाव है, वो भी भटकाव है।
हम्म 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 हम्म
भावनात्मक दोहन कभी नहीं होना चाहिए, क्योंकि भावनाओं को आप चाहे भड़काइए या भावनाओं को आप दोहिए दोहिए, वो उससे उससे नुकसान जनता का होता है, क्योंकि आप फिर वहीं पे मूल मुद्दों से भटकते हो, भटक भटका रहे होते हैं।
हम्म हम्म
तो आप मूल मुद्दे पे लाइए, आप कहिए कि हमने इतना काम किया है, अब जनता मालिक है, जनता चाहे तो हमें जिताए चाहे हटाए।
हम्म जी
आप मुद्दों पे रहेंगे तो काम भी होगा, तो एलोकेशन भी सही होंगे और एलोकेशन का इम्प्लीमेंटेशन भी होगा।
हम्म हम्म
होता क्या है कि तमाम देखिए कि बातें तो बड़ी बड़ी की जाती है, घोषणा पत्र में बहुत बड़ी बड़ी बातें की जाती हैं, उसका मुझे लगता है कि फिफ्टी परसेंट भी जो है वो पूरा नहीं हो पाता है।
जी
और फिर एक जनता को भटकाने की कोशिश होती है और विपक्षी दलों को जो है कि उन पे आरोप लगा के उनको भी भटकाने को उनको दूसरा मुद्दा पकड़ा दिया जाता है जो कि धर्म से जुड़ा हुआ है, आस्था से जुड़ा हुआ है, जबकि आस्था निजी मामला है।
हम्म हम्म जी
ये लोग लोग खुद भी ये चाहते हैं, खुद खुद भी नहीं चाहते हैं कि जो है आस्था और धर्म को मुद्दे जो है वो जनता के मुद्दों पे हावी हो।
हम्म जी हम्म
लेकिन ये हमने देखा कि एक सुविधा की जो राजनीति हो गई है, सुविधा परक राजनीति के चलते जो है इस तरह की जो है बातें होती है और जनता का नुकसान होता है।
जी हम्म जी संजीव जी, मुद्दे पर आते हैं। हम बार बार बात करें, अभी सिर्फ दो दिन पहले बारिश हुई और दिल्ली का ट्रैफिक ठप हो गया।
जबकि बेमौसम की बारिश। इसके अलावा हमने खूब देखा बसों को तैरते हुए, गाड़ियों को तैरते हुए, लोगों को फंसते हुए, पाँच मिनट के सफ़र में पचास मिनट लगते हुए। नंबर एक, प्रदूषण की समस्या पर मैं फिर आ रहा हूँ क्योंकि बड़ी गंभीर समस्या थी। सुप्रीम कोर्ट तक ने उस पर अपनी टिप्पणी इस पर दी थी कि अगर हम सांस ही नहीं दे सकते तो उसके अलावा क्या दे सकते हैं। तो इन तमाम मुद्दों को क्या हमने ध्यान में नहीं रखा बजट पास करते हुए?
मारूफ जी, अभी मैं सुन रहा था पीयूष पंत साहब ने बहुत अच्छी बातें कही, मैं उनकी बातों से सहमत भी हूँ। उन्होंने कहा ज्यादातर पार्टियां क्या करती हैं, जो सरकारें होती हैं पार्टियों की, कि वो वादे तो कुछ करते हैं और फिर काम नहीं करते, अगली बार जाते हैं। मैं आपको बता दूं कि मैं इसी थीम पर जो कह रहे हैं, कहा है, अभी बताया है पीयूष पंत साहब ने, हम चुनाव में जब अभी दो हज़ार पंद्रह में चुनाव का समय आया था और अभी दो हज़ार बीस में भी हमने यही कहा साफ साफ, अगर हमने काम किया हो तो वोट डालना।
अच्छा।
जहां जहां केजरीवाल साहब जाते थे, अगर हमने काम किया हो तो वोट डालना, साफ साफ हमको जिता के लगाना। और ये दिल्ली की जनता ने साबित कर दिया कि केजरीवाल सरकार ने काम किया और इसीलिए हमको पिछली बार सड़सठ मिली थी, भाषण मिली। अगर काम नहीं किया होता तो दिल्ली की जनता नहीं हमको चुन करके लाती। तो अब इसमें ऐसी बात, हम जुमलेबाज पार्टी थोड़ी है कि हमने ये कह दिया ये हो जाएगा वो हो जाएगा, बाद में हम कहते हैं जुमला हो जाए। दूसरों की तो आप तलाश रहे हो, झुक झुक करके देख रहे हो कहाँ किसकी क्या क्या गलती हो गई, और आप अपना नहीं देखते हो। अभी हाल में आपने सुना होगा जम्मू कश्मीर में एक एडिशनल डायरेक्टर जो कि पकड़ा गया, कहाँ गया, पी एम ओ ऑफिस में थे, आपके आस्तीन में सांप घूमे घूम रहे हैं, आपको उनकी फिक्र नहीं, क्या क्या वो जो है सारी सुख सुविधाओं को जो है होटल में ऐश भी कर रहा है, है और सबको अधिकारियों के तबादले भी कर रहा है, वो आपको नहीं दिखाई पड़ रहा है। वहां आपकी कोई खुफिया एजेंसी काम नहीं कर रही, मनीष सिसोदिया के पीछे पड़े हुए। अरे मनीष सिसोदिया देशभक्त आदमी है, कहाँ जा रहे हैं बात करके, हम तो खुद आने के लिए तैयार है ना, आपको वो नहीं करना है, काम आपको नहीं करना। अभी कांग्रेस के साथी ने भी कहा था दिल्ली में महिलाओं के साथ जो है तमाम तरीके की दिक्कतें होती हैं। अरे दिल्ली में पुलिस विभाग किसके हाथ में है? एम एच ए के हाथ में, बिल्कुल फेल है, ये कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं। कोई सुख सुविधा का भाई दिल्ली पुलिस किसके हाथ में आती है? एम एच ए के अंडर में है ना, करना चाहिए। आए दिन शिकायतें आती है, आए दिन वो तकलीफें आती है। तो असल में दरअसल में ये जो केंद्र में बैठी मोदी सरकार है, इसे कुछ करना वरना नहीं है, सिवाय आम आदमी पार्टी से झगड़ा करना है और हमें काम करने नहीं देना है, हमारे कामों को डिरेल करना है, धीमा करना है।
अच्छा।
कितनी अच्छी योजना लाए थे हम लोग जो है घर घर राशन बांटने वाली योजना, अब आप नहीं हो पा रहा है, चोरों के हाथ में जा रहा है, जो राशन को बांटते थे वो सब चोरी बीमारी जारी हुई है।
सर जन लोकपाल बिल और पूर्ण स्वराज के बारे में भी तो बात करिए, वो भी तो बहुत महत्वपूर्ण, आपके आम आदमी पार्टी जब बनी थी तो बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट थे।
तो बिल्कुल है, देर हो रही है,
कोई बात नहीं, हम सारे मुद्दे हम भूले नहीं है,
कहीं नहीं
सर आप उसके बारे में बात ही नहीं करते। समस्या यही है कि आपने एक भी बार अपनी बहस में उसका जिक्र ही नहीं किया।
हम हम इनकी तरीके नहीं है, जब मुद्दा आएगा कहीं बात होगी, चर्चा करेंगे, तो काम भी करेंगे।
बात होगी, चर्चा करेंगे और उसको
आप बताइए, आप आज बताइए।
हम
चलिए चलिए, वही जो जो मुद्दे हमें सूट करते हैं हम उन पर बात करेंगे, जो सूट नहीं करते उन पर बात नहीं कर देंगे। प्रदीप जी क्या गए, बात करते करते सीधे जम्मू कश्मीर पहुंच गए और निशाना केंद्र सरकार पर संजीव निगम ने लगा दिया।
देखिए, मैंने अभी विषय पूछा, अभी अभी भाई साहब मैं सुन रहा था आम आदमी पार्टी के नेता बोल रहे थे, मगर मनीष सिसोदिया को जेल भेज दिया, क्यों भेज दिया ये नहीं बताया, और जमानत दोबारा कैंसिल क्यों हो गई, पांच अप्रैल तक क्यों हो गई ये नहीं बताया, सजा याफ्ता पे बड़ा बुरा बन गए थे।
हम्म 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 हम्म
सत्येंद्र जी क्यों अंदर है, मैंने सवाल पूछा ये नहीं जवाब दिया। मैंने पूछा भाई आप जमुना सफाई का क्या बोल रहे थे, उस पर सफाई दिया। लोकपाल लेके आए थे, आप उस पर सफाई नहीं देंगे आप।
हम्म
देखिए, जब चीजें हैं, आप डिबेट तो करना चाहते हैं मगर जवाब देना नहीं चाहते। आपको हर सवाल का जवाब चाहिए।
हम्म
मेरे पास दो पॉलिटिकल पार्टी बैठे, यहाँ तक कि पंत जी बैठे हैं। मैं तो पंत जी को भी आपके माध्यम से कहता हूँ, पंत जी आप भी और आप पॉलिटिकल पार्टी के साथ बैठिए ना, आप प्रदेश के विकासों की बात करेंगे।
हम्म
आप राजस्थान का ले आइए डाटा, क्या विकास करा, आप दिल्ली का ले आइए डाटा, और पंत जी आप इनके सहयोग में आ जाइए और मैं देश का डाटा देता हूँ बैठ के, क्या करा हो जाए ना दो दो हाथ। अब तो परवाह का है कि यूपी का यूपी के बारे में बात करते हैं, मगर डाटे पे बात होनी चाहिए, इधर उधर नहीं भागना चाहिए।
हम्म
आप डिबेट को तितर बितर भागते हैं, अडानी और अंबानी और फलाना ढिमकाना। हम तो मुद्दे की बात करें, प्रदेश की जनता की, जिसको आपको चुना है, हम उसके बारे में पूछ रहे हैं तो उससे आप भाग रहे हैं। हम हम जो है विपक्ष में बैठे दिल्ली में आपके साथ, कांग्रेस का तो नाम और निशान नहीं है, कांग्रेस पूछेगी क्या? आज आप बैठे कांग्रेस के ज्यादा बोल के दिखा रहे हैं, अरे बैंकों की लड़ाई आप लड़ रहे हो, मुख्यमंत्री की लड़ाई आप लड़ रहे हो, राज्य सरकार का डाटा आप पे नहीं है, बेरोजगारी आपका प्रदेश के बारे में बताते नहीं हो आप। यहाँ बैठ के आपको हिसाब चाहिए हमसे, आपसे कोई हिसाब मांगे ना आपसे कोई।
सर जिस समय आपके दो सांसद हुआ करते थे देश में, उस समय आपने लड़ाई लड़ना छोड़ दिया था क्या?
सर मैं सर मैं आपके बीच में नहीं बोला सर, मैं सर मैं मैं बीच में नहीं बोला आपके, मैंने आपके बीच में
आप मुझे ये बताइए, आपने उस समय लड़ाई लड़ना छोड़ दिया था क्या? या की बात मत करिए,
नहीं, विपक्ष में तो जो भी होगा सवाल पूछेगा, और ये लोकतंत्र की खूबसूरती है कि विपक्ष
कोई फायदा नहीं है। हम दिल्ली के सड़कों पर, लोगों के दिलों में है, और हम सत्ता से प्यार
मैं आपके लोगों
का।
नहीं करते, इसीलिए सत्ता से दूर रहकर हम लोगों की मदद करना चाहते हैं।
के, मैंने आप लोगों को सुना, मैंने आप लोग सुन लीजिए सुन लीजिए भैया, बुरा मत मानो, बुरा बुरा मत मानो, सुनो, अरे सुनो भैया, सुनो
ठीक है, हम सत्ता में नहीं है, आएंगे सत्ता में, इससे इनसे अच्छा काम करेंगे, आपसे
सुन लीजिए सुन लीजिए,
सुनो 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 सुनो, अरे सुनो
अच्छा काम करेंगे।
मयंक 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 जवाब देना पूरा।
भाई सुनो ना, आप सुनो, भाग क्यों रहे हो, बात मत काटो मेरी को। अरे भाई शीला दीक्षित जी आए, वो कोबलवंत गेम जो घोटाला उसके बारे में कौन बताएगा, बस घोटाला उसके बारे में कौन बताएगा, जो जेल गए तुम्हारे मंत्री उसके बारे में कौन बताएगा। बड़े स्वच्छ बन रहे हैं यहाँ बैठ के। शीला जी की कुर्सी क्यों गई थी तो बता दीजिए ना, कम से कम ये भी तो बताना पड़ेगा ना आपको। जो है धोबी के तरह धो दिया आम आदमी पार्टी ने, और एक पार्टी बन गई, एक संस्था से पार्टी बन गई। ऐसे कितने दाग थे जो अब तक धुल नहीं रहे कांग्रेस में, बताइए ना।
हम्म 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 चले चले मयंक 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 हम्म हम्म ठीक है।
हम तो विकास की बात करते हैं और हम सुनिए, मैं खत्म लास्ट सर खत्म कर रहा हूँ, लास्ट खत्म कर रहा हूँ सर, मैं खत्म कर रहा हूँ लास्ट। हम तो बात करते हैं सब सबका साथ सबके विकास की, हम बात करते हैं एक भारत श्रेष्ठ भारत की। कभी इनके मुझे सुना आज तक? जितनी सोलह पॉलिटिकल पार्टियां करप्ट हैं, सोलह पॉलिटिकल पार्टियों पे केस चल रहा है ई डी का दुनिया भर का, मगर एक नहीं बोलता।
पॉलिटिकल पार्टियों पे केस चल रहा है ई डी का दुनिया भर का, मगर एक बोलता।
अरे हम बात करते हैं सबका साथ सबके विकास की बात करते हैं, हम एक भारत श्रेष्ठ भारत की बात करते हैं।
अरे हम बात करते हैं सबका साथ सबके विकास की। सिलेंडर के बारे में बात करें, पेट्रोल।
आज तक कभी इनके मुंह सुना है? देखिए साहब, अभी आप हिंदू मुस्लिम की बात करें, सुन लीजिए मैं बता रहा हूँ, ये हिंदू मुस्लिम की बात करें, मैंने तो नहीं करी ना हिंदू मुस्लिम की बात करी दोनों पार्टियों ने, क्योंकि एक पार्टी मस्जिद में तो देगी अनुदान महीने का तनख्वाह देगी, मगर हिंदुओं को नहीं देगी, ग्रंथियों को नहीं देगी, उस पर कोई नहीं बोलेगा। हम तो हिंदू मुस्लिम करते हैं। अरे साहब हमें बीस परसेंट वोट मिला है मुस्लिमों का, और इस बार फिफ्टी हंड्रेड परसेंट वोट मिलेगा मुस्लिम समुदाय का।
चलिए चलिए, मैं मयंक से जवाब लेते हैं।
हम एक भारत की बात करते हैं, एक सौ चालीस करोड़ जनता की बात करते हैं, आप लोग कभी बात नहीं करते।
मयंक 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 कांग्रेस सरकार पर, कांग्रेस के कार्यकलापों पर सवाल उठा दिए प्रदीप भटनागर ने।
क्या जवाब देंगे आप? आप तितर बितर भाग जाएंगे। आप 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 साइड में भाग के आप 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 स्पष्ट में कोई जवाब नहीं देंगे आप।
चलिए जवाब ले लेते हैं प्रदीप जी, मयंक का जवाब ले लेते हैं।
मैं जिस मुद्दे पे बात हूं उस मुद्दे पे जवाब दीजिए।
चलिए मैं मयंक से जवाब लेते हैं। मयंक जी,
सर एक चीज, अभी बजट की सारी बात हो गई, इन्होंने काफी सारी बातें बोली। सर ईमानदारी और भ्रष्टाचार की बात आप लोग कर रहे हो, आपकी ही आपकी ही सरकार थी ना जो कहती थी कांग्रेस में इतने मंत्री चोर हैं, इतने ये हैं, इतने कितनों को आपने जेल में डलवा दिया। या तो ये कह दीजिए कि आपने चूड़ी पहन रखी है, आप वो काम नहीं कर सकते है सर।
अब कार्रवाई हो रही है ना, आप लोगों ने कहा था ना कार्रवाई नहीं होती, कार्रवाई नहीं होती है।
एक चीज सर, अब मैं, मैं बोल लूं सर, मैं बोल लूं सर, मैं बोल लूं
नहीं मैं जवाब दे दूं, आप मैं दे दूं जवाब, सुन लीजिए। हाँ हाँ बिल्कुल बोलिए, आपको जवाब दे दूं, आप कार्रवाई से डरिए मत।
बिल्कुल बोलिए, आपको जवाब दे दूं, आप कार्रवाई से डरिए मत।
पहले आप बोलते ना कार्रवाई नहीं हो रही, कार्रवाई नहीं, आप आप कार्रवाई कर रही
नहीं, हम नहीं डर रहे। आप
चलिए
है सरकार, तो
कार्रवाई कर
चलिए मयंक को सुन लेते
घबराइए मत।
रही है सरकार तो घबराइए मत।
हैं।
सर एक अकेले राहुल गांधी को बुलाती है ई डी और पूरा देश उसके साथ आता है।
कार्रवाई का आप जो कार्रवाई होने दीजिए, सामना कीजिए।
ये कांग्रेस की ताकत है, ये राहुल गांधी की ताकत है। इस सब इस सब इससे आप लोग डरते हैं, आप डरते हैं, इसीलिए आप बताइए ना कितने, आप बताइए सिलेंडर कितने का मिल रहा है और कांग्रेस सरकार में कितने का हुआ करता था, पेट्रोल डीजल कितने का मिल रहा है, कांग्रेस सरकार में कितने का हुआ करता था। बात करिए उसके बारे में, कैसे रेट बढ़ते जा रहे हैं उसके बारे में आप लोग बात नहीं करेंगे। करिए ना बात, बताइए सिलेंडर के दाम क्यों बढ़ गए?
हम्म
देश की महिलाओं पर जो बोझ आप लोगों ने दिया उसका जिम्मेदार कौन है, आप बताइए मुझे।
हम्म पीयूष जी
फालतू बात करने से देश नहीं चलेगा, देश चलेगा देश के विकास करने से।
श्रीमती इंदिरा गांधी से पूछिएगा,
देश में आपने क्या नारा दिया था, बहुत हुई महंगाई की बार, अब की बार मोदी सरकार। सर कहां गई वो महंगाई, बताइए आप, बताइए कितनी महंगाई है सर।
जनता को, गरीब जनता को राशन मिल रहा है।
आटा, दाल, चावल, चीनी, हर चीज में, सरसों का तेल, हर चीज में महंगाई बढ़ रही है। आप बात नहीं करोगे उसके बारे में? करिए बात।
जी,
जवाब दे दूं आपकी बात का?
प्रदीप जी,
जवाब दे दूं जवाब दे दूं मैं आपकी बात का?
हम्म जी जी,
कभी ये तो कभी नहीं बताया कि दस दस लाख की प्रॉपर्टी एक करोड़ की क्यों हो गई, इसके बारे में तो कभी नहीं बोलते कि एक करोड़ मकान एक करोड़ मकान दस करोड़ का कैसे हो गया, इसके बारे में कभी जवाब नहीं आता। महंगाई हो गई, इंदिरा गांधी से पूछिए ना कितना आंदोलन हुआ था, जन, जनता पार्टी ने करा था महंगाई को लेकर, किसान थे हैं, गौ हत्या को लेकर जब आए थे तो चार सौ साधु मार दिए थे, उसके बारे में कोई बात आएगा नहीं। राजीव गांधी जी कितने महंगाई पे आंदोलन, कौन सी महंगाई कम कर दी थी? आपको यूक्रेन युद्ध नहीं दिखाई देता? आप तो फिर भी खुश हैं, आपकी जी डी पी बढ़ रही है, आज देश उन्नति पे आ रहा है, आज स्किल क्या मेकिंग इंडिया के तहत काम चल रहा है, आपको वो नहीं दिखता। आपको महंगाई दिख रही है, बहुत हुई महंगाई।
चलिए चलिए चलिए, एक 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 बहुत ही क्या नाम है,
आप कौन सी महंगाई कम करके चले गए, कितनी बड़ी इंडस्ट्री चले गए, कितनी ईमानदारी छोड़ के चले गए।
एक ईमानदार कमेंट ले लेते हैं पीयूष जी से। पीयूष जी क्या कहेंगे, महंगाई पर बात हो रही है, बेरोजगारी पे बात हो रही है, हर एक सरकार अपनी पीठ थपथपा रही है। आज के मैं कहूँ कि वर्तमान में जहाँ बैठे हैं, क्या वाकई महंगाई बढ़ी है? हालांकि प्रदीप जी कह रहे हैं कि मकान जो पहले एक का था आज दस का हो गया, ठीक है, उनके अपने तर्क अपनी जगह है, लेकिन क्या कहे, क्या ये सब लोगों की जेब पर असर नहीं डालते?
मारूफ भाई बिल्कुल डालते हैं। और देखिए, सिर्फ आंकड़ों पे ही बात करने से नहीं बनती है। ये ठीक है कि यू पी के टाइम में भी एक पीरियड था जब महंगाई बढ़ी थी, निश्चित रूप से बढ़ी थी, और तो वहां पर उसका विरोध भी हुआ था और लोगों ने भी विरोध किया था, आ, मीडिया ने भी ये बात कही थी और विपक्षी दल उस समय जो भारतीय जनता पार्टी थी उसने भी ये बात कही थी निश्चित रूप से।
हम्म हम्म जी जी
इस बार अभी भी ये हालात हैं कि जो महंगाई बहुत हो रही है, ये लोग महसूस कर रहे हैं। आप आ, हर चीज में महंगाई बढ़ रही है, आप देखिए। और जी एस टी जिस तरह से बढ़ाया गया है लगातार, जो है हर हर आइटम में जी एस टी लगा दिया गया है।
हम्म
पहले ये डिसाइड था कि कुछ आइटम पे नहीं होगा, लेकिन बाद में उसमें भी लगा दिया गया और लगातार जो है वो वो जो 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 तय तय की गई थी दरें उनको बढ़ा दिया जा रहा है लगातार।
हम्म हम्म जी।
तो उसका जो बोझ निश्चित रूप से पड़ रहा है लोगों के ऊपर और ये लोग महसूस कर रहे हैं।
हम्म
आप आप कुकिंग गैस का देखें हाल हाल देख ही रहे हैं आप, अभी जो है होली के पहले पचास रुपए बढ़ा दिया गया, तो वो लोग महसूस कर रहे हैं, निश्चित रूप से कर रहे हैं।
जी हम्म हम्म
बहुत से लोगों ने देखिए खाना बनाना गैस पे बंद कर दिया है गरीब लोगों ने, जिनको उज्ज्वला के तहत आपने दी थी, जो गैस दी थी, सिलेंडर दिया था, वो दोबारा नहीं भरवा पाए।
हम्म
और अभी तो वो फिर से वो, वो लकड़ी का इवन जो है कि मिडिल मिडिल क्लास middle class
लेकिन देश की जी डी पी बढ़ रही है पीयूष जी, देश की जी डी पी बढ़ रही है, देश के का जो आर्थिक विकास हो रहा है, देश जो है कई दूसरे देशों के मुकाबले में भी बहुत अच्छे नंबरों के साथ आगे है। बीजेपी भी इस बात को कह रही है, प्रवक्ता भी इस बात को कह रहे हैं।
नहीं, देखिए उनका काम है, वो सत्ता में है, तो वो इस तरह की बातें करते रहेंगे, वो जो जो रियलिटी है उससे उससे अपना मुंह छिपाते रहेंगे और ये बात कहेंगे।
हम्म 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 हम्म
लेकिन आप तमाम आंकड़े देख लीजिए जो है कि किस तरह से जो है कि लोगों की आय कम हो रही है,
पंत जी आप किसको
हम्म
आय कम हो रही है, जी डी पी कम हो रही है,
झूठा बोल रहे हैं, किसको झूठा बोल रहे हैं पंत जी?
हम्म
लगातार जी डी पी का स्तर कम हो रहा है लगातार।
पंत जी किसको झूठा बोल रहे हैं?
और जो बी जे पी को झूठा बोल रहा हूँ, तो बी जे पी जो क्लेम करती है वो, तो आप जो
क्या पंत जी बैठ के, पंत जी कित, आप कितना
प्रदीप जी, प्रदीप जी आऊंगा आपके पास,
है कि बड़े बड़े
झूठ बोलेंगे?
प्रदीप जी आऊंगा आपके पास।
क्लेम करते हैं। आप आंकड़े देख लीजिए, यहाँ के लोग पिछले जो है कि छह साल में जो है आज बहुत जो जो वो जो आंकड़ा है, जो लोग देश छोड़ के चले गए हैं यहाँ के हालात देखते हुए, वो दुगना हो गया है।
हम्म हम्म हम्म
बहुत से लोगों ने जो बहुत सी कंपनियां जो यहाँ आई थी इन्वेस्ट करने, वो छोड़ के चली गई हैं। खासकर वो जो है ये ऑटोमोबाइल क्षेत्र में जो कंपनियां हैं, लोगों की दिनचर्या उनको अपना करना बहुत मुश्किल हो रहा है, क्योंकि अब आप एजुकेशन देखिए किस तरह से महंगी होती जा रही है, प्राइवेटाइजेशन बढ़ता चला जा रहा है।
हम्म हम्म हम्म
और रोज जहां महंगाई करी, महंगाई निश्चित रूप से सिर्फ आप आंकड़ों पे नहीं तोल सकते हैं।
हम्म
आप तेल के दाम देख लीजिए, आप सिर्फ खाने के चीजों के दाम देख लीजिए, आप उसकी महंगाई आप देख लीजिए, उसके और तो छोड़ दीजिए आप, ट्रांसपोर्ट महंगा हो गया आपका।
हम्म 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 ठीक है।
आप जो है कि आप देखिए कि चाहे ट्रेन से जाइए उसके किराए बढ़ गए हैं, एयर से जाइए उसके किराए बढ़ गए हैं, आप जो है ट्रांसपोर्ट से जाइए उसके किराए बढ़ गए हैं।
हम्म
तो हर तरह तो बड़ा है, लोग महसूस कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अगर बी जे पी अभी भी मानती है कि ऐसा नहीं हुआ है, तो यही है क्योंकि वो सत्ता में बैठी पार्टी है, उसको नहीं लगता कि वो जो कुछ कर रही है अच्छा कर रही है, तो वो वो ये इसलिए ये बात कहती होती है।
हम्म हम्म
लेकिन सच्चाई यही है कि लोग महंगाई महसूस कर रहे हैं, उनका रोजमर्रे की जिंदगी दिक्कतें हो रही हैं, उनको अपना रसोई चलाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है।
ठीक है। प्रदीप प्रदीप जी प्रदीप जी हाँ ठीक है, प्रदीप जी से एक कमेंट लेते हैं, फिर मैं माइंड के पास आऊंगा। जी
हाँ, आदरणीय पंत जी, आदरणीय पंत जी, आदरणीय पंत
मारूफ जी, मेरा मेरे एक प्रश्न, एक मारूफ जी मैं एक प्रश्न पूछ लूं मारूफ जी, मैं
हाँ
जी, मैं आपसे थोड़ा सा पूछना चाहता हूँ, आप विश्लेषण,
अभी प्रदीप प्रदीप जी से संबंधित सवाल है, जरा आप सुन ले, फिर आप प्रदीप जी इसका जवाब देंगे।
हाँ
दो छोटे छोटे प्रश्न थे मैंने पूछे थे, इन्होंने जम्मू कश्मीर के बारे में नहीं बताया, वहां की डायरेक्ट हैंडल कर रहे हैं वो स्टेट जम्मू कश्मीर दिल्ली से कंट्रोल किया जा रहा है, और कैसे उसके वहां पर छह महीने से पी एम ओ का एडिशनल डायरेक्टर बन करके वो घूम रहा था, कहां थी आपकी खुफिया एजेंसी?
हाँ
और ये किसने कहा था विदेशी धरती में कि हम हमारा पूर्व जन्म में मैंने कौन से पाप किए थे जो हमारा जन्म हिंदुस्तान में हुआ था? दो सवालों का जवाब हमें बस दे दीजिए तो आ, मैं समझूंगा कि ये कुछ जरा बात कर रहे हैं कायदे वाली।
चलिए, बजट करते करते हम कहीं और का चले गए।
आप आप मुझे आप मुझे एक सवाल का जवाब देंगे नहीं और मैं बैठ के सबको आपको सबका जवाब जवाब दे दूं।
अरे पहले आप जवाब दीजिए ना, आप जवाब नहीं देंगे, आप जवाब नहीं देंगे।
आप एक सवाल, डिबेट खत्म होने जा रही है, मैं सबका जवाब दूंगा। मैं पहले पंत जी को काउंटर करूंगा।
जम्मू कश्मीर डायरेक्ट हैंडल कर रहे
चल चल सुन
पहले मैं पहले
हो, जम्मू कश्मीर डायरेक्ट हैंडल कर
लेते सुन लेते
पंत, एक मिनट एक मिनट
रहे हो, और क्या कर
सुन लेते सर।
भाई साहब, समय मत खराब कीजिए प्लीज, समय मत
रहे हो वहां पर?
प्रदीप प्रदीप जी को एक बार सुन लेते हैं, फिर मयंक के पास आऊंगा।
खराब कीजिए सर, समय मत खराब कीजिए प्लीज।
प्रदीप जी, हाँ
मैं सबसे पहले सबसे पहले मैं पंत जी को काउंटर करूंगा।
हम्म
पंत जी, आपने महंगाई पे बहुत अच्छा बोला, वाकई में आपने सच बोला, मैं से कोई नहीं, मैं आपके साथ खड़ा हूँ।
हम्म
पंत जी, उससे आगे भी तो बोलना चाहिए ना, लोगों की सैलरी का क्या है, सैलरी घटी या बढ़ी, व्यापार घटा या बढ़ा। आपने तो बताया कि व्यापार घट गया, बड़ी का ऑटोमोबाइल कंपनी चली गई, वो पहले अपने शर्तों पे काम कराती थी, अब वो भारत सरकार की शर्तों पे काम करती है, ये भी तो बताइए ना। आप क्यों गुमराह करते हैं बैठ के? आप विश्लेषक बैठे क्या? मैं आपको थोड़ी नजर ज्ञान दूंगा, मैं पूरा कर रहा हूं।
हम्म
मैं बताइए ना पहले, आज मोबाइल जो देश में बन रहा है वो
आपके ज्ञान की जरूरत नहीं है सर,
हम्म हम्म हाँ, बात बात करें।
सर आपस में बहस चलती रहेगी।
आपको
मेरे दो
ठीक ठीक
सर जे सर
महत्वपूर्ण दो महत्वपूर्ण सजेशन
है ठीक है ठीक है ठीक है।
सर एक मिनट एक मिनट भैया, एक मिनट
है।
मयंक मयंक मयंक
सर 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 मैं बोलना
भैया, एक मिनट रुक जाइए, एक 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 मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
मयंक आता हूं, मयंक आता हूं। प्रदीप जी अपनी बात कंक्लूड करिए, फिर मैं वापस लूंगा चर्चा में।
अगर आप पे राजस्थान के विषय में कुछ हो तो तो आप बोलिए, वरना चुप बैठिए। आप राजस्थान के बारे में कुछ हो आपके पास, छत्तीसगढ़ के बारे में हो तो आप बताइए उसके बारे में।
नहीं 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 मैं मैं दिल्ली का हूं, मैं दिल्ली के बारे में बात कर रहा हूं। आज दिल्ली का बजट है, आप मुद्दे से भटकाते हैं लोगों को, आप भटकाइए मत।
छोड़िए, नहीं नहीं नहीं, यहाँ दिल्ली की बात चल रही है, देश की बात चल रही है, ये देश की बात आप लोगों ने छेड़ा है, आप लोगों ने छेड़ा है, आप लोगों ने छेड़ा।
सर मैं दो बातें बोलना चाहूंगा।
मुझे एक मिनट, मेरा टर्म चल रहा है, अगर वो कहेंगे मैं चुप हो जाता हूँ, बैठ जाता हूँ।
सर आप लोग
आप लोग
एक मिनट एक मिनट एक
आप गुस्सा मत करिए इतना सर, गला फट
बोलने दिए, आप लोग सब मिलके मेरी आवाज दबा रहे हैं, आप
मयंक मयंक मयंक
जाएगा गला।
सब मिलके मेरी आवाज दबा रहे हैं, आप सब मिलके मेरी आवाज दबा रहे हैं आप।
चलिए प्रदीप अपने प्रदीप अपनी बात को कंप्लीट करिए, फिर मैं आऊंगा।
हाँ
केजरीवाल जी की आत्मा आ
बताइए
देखिए आप,
गई आपके अंदर ना।
बताइए बताइए जम्मू कश्मीर के बारे में,
हाँ रुक जाइए,
संजीव संजीव रुक जाओ
दिल्ली से हैंडल कर रहे हो।
ऐसा है ऐसा है
संजीव।
हाँ
ये जम्मू, हाँ सुन लीजिए सुन लीजिए, जम्मू कश्मीर के बारे में जो पूछ रहे हैं, ये पंजाब के बारे में नहीं बताएंगे, जिसको पाला इन्होंने और जो अस्सी हजार की जो फोर्स पड़ी है उसके बारे में नहीं बताएंगे भाई साहब बीच में।
हाँ आ गई आ गई ना वही बात, आ गई ना वही वही बात, आ गई ना वही बात, आ गई वही बात।
हाँ हम जम्मू कश्मीर बोलूंगा, जम्मू कश्मीर जाइए तो सही, पता है आपको sixty percent sixty percent sixty percent sixty percent tourism बढ़ा है।
पंजाब में जम्मू कश्मीर वो कैसे घूम रहा था आस्तीन का सांप छह महीने से, छह महीने से कैसे घूम रहा था? हो, ये हम जो पूछ रहे हैं उसका जवाब दीजिए।
आंकड़ा बता दो, डेढ़ करोड़ से ऊपर लोग घूमने गए जम्मू कश्मीर।
एडिशनल डायरेक्टर फर्जी कैसे घूम रहा था छह महीने से,
ये वही जम्मू कश्मीर है, आज पत्थर नहीं चलते,
हम्म हम्म चलिए
अधिकारियों को जो है
वही तो चीज है।
सर
डायरेक्शन दे रहा था।
कहता रहा हूं, दो सौ छह लोगों को नौकरी देने वाले,
बोलने दें
ठीक,
बेवकूफ बना रहे हो जनता को।
दिल्ली का बेड़ा गर्क करने वाले, दिल्ली की दिल्ली में एक विकास के नाम पे जीरो देने वाले, पी डब्ल्यू डी सारी रोड टूटने वाले।
बहुत ले लिया।
देखिए पंत जी, और बता रहा हूं आपकी नॉलेज के लिए,
सर, मैं मेरे
आ
आप पूछ
को एक मिनट का
रहा हूं।
लीजिएगा, अगर मैं गलत, मैं हाँ मैं खत्म कर रहा हूं भैया, मैं खत्म मैं खत्म
समय चाहिए, मुझे बस एक मिनट का समय चाहिए। मेरे दो सजेशन है, मैं किसी पर आरोप प्रत्यारोप नहीं लगा रहा।
एक मिनट, मयंक मयंक
मैं खत्म कर रहा हूँ सर, मैं खत्म,
एक मिनट का
मयंक मयंक
एक एक मिनट,
समय दीजिए आप।
हाँ
एक मिनट मैं खत्म कर रहा हूँ, बस एक खत्म कर रहा हूँ। मंत्री जी आप ही पूछ लीजिए, आपके माध्यम से मैं पूछ लेता हूँ कि भाई एक दिल्ली का ही एक केंद्र शासित प्रदेश का मुख्यमंत्री जो है जिसपे कोई मंत्रालय नहीं है, ये कैसा मुख्यमंत्री है?
हम्म चलिए,
और एक मंत्रालय, एक मंत्री, एक मुख्यमंत्री जो अठारह मंत्रालय हैं, तो आप ही सवाल पूछ लीजिए।
हम्म चलिए मयंक मयंक चलिए
सर एक चीज, आम आदमी पार्टी की सरकार सत्ता में है तो बिजली के जो तार हैं उनके बगल में पानी की नई पाइपलाइन दी गई है।
हम्म हाँ
मैं दिल्ली में रहता हूं और मुझे लगता है कि ये लोगों की जान के साथ खेला गया।
हम्म
आपने पानी दिया ठीक है, लेकिन आपने लोगों की जान के साथ खेलकर पानी दिया है।
हम्म
एक पॉइंट, एक सजेशन मेरा ये है जिसपे आप सुधार कर सकते हो। दूसरा ये है, जो कोरोना में आपने सिविल डिफेंस के लड़कों का जो लड़के लड़कियों का जो यूज में लिया था, काम में लिया था, अब वो लोग बेरोजगार घूम रहे हैं, तो उनके बारे में भी आप लोग सोच सकते हो। और अंत में यही कहूंगा कि दोनों के लिए कि शादी हुई फकीर से टूटी सबकी आस, आठ साल बीत गए कहां जन्मा विकास।
हम्म हम्म संजीव संजीव संजीव
<laughs> सत्तर साल दलाली करी देश की, खा गए देश को आप, और हमसे पूछते हैं कहाँ हिसाब किताब है।
हम्म चलिए
<laughs>
सर ये तो वही वाली बात हो गई, सत्तर साल बनाया इसीलिए आप लोग बेचने पर मजबूर हो गए।
हाँ,
आप लोग अपना बनाया हुआ क्या बेचे, आप लोग रेल बेच दिए, रेल बेच दिए, इसके बारे में बात नहीं करोगे, सिलेंडर महंगा हो गया उसके बारे में बात नहीं करोगे।
कितने गरीबों को छत दी, कितने गरीबों को छत दी, कितने गरीबों को छत दी, कितने गरीबों को छत दी,
चल
मुद्दे से मत भटकाओ,
कितने गरीबों को छत दी,
ठीक है ठीक है,
मुद्दे पर आओ, बताओ ना सिलेंडर महंगा क्यों है।
कितने गरीबों को टॉयलेट दिया, कितनों को जल से नल दिया,
देश की और दिल्ली की महिलाओं के
समय की कमी है।
कितनों को नल
साथ
प्रदीप जी बहुत शुक्रिया
से जल।
जो।
आपका, मयंक आपका बहुत शुक्रिया, संजीव जी आपका और पीयूष पंत जी आपका बहुत शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए। बजट दिल्ली का था लेकिन बढ़ते बढ़ते देश तक पहुंच गया और कन्याकुमारी से कश्मीर तक पहुंच गया। यही दिक्कत है सियासी दलों की कि वो दलों के दलदल में इतना फंस जाते हैं कि मुद्दों से मजहब पर और कहीं का कहीं चले जाते हैं। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए News World India. धन्यवाद।